नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 34 इयर्स है और इनको पाम को देखकर लगता नहीं कि इनके जीवन में फ़िलहाल कोई प्रॉब्लम है और भविष्य में भी कोई ऐसी मेजर प्रॉब्लम आती दिखती नहीं है। हाँ, जो जो बदलाव दिख रहे इनके हाथ पर उसके बारे में डिस्कस करेंगे। पहले तो ये चीज़, इनका पाम अच्छे कलर का है तो ऐसे लोगों के जीवन में समृद्धि अच्छी खासी होती है। सेकंड, यहाँ पर धनुषाकार बन रहा है तो व्यक्ति समझदार होता है और जीवन में जो जो अपॉर्चुनिटी आती है उसको ग्रैब करके आगे बढ़ता है। थोड़ा सा स्पेस भी यहाँ मिला है, बहुत ज़्यादा तो नहीं पर फिर भी स्पेस ज़्यादा है, तो ये भी अधिक संपन्नता की ओर इशारा कर रहा है। अंगूठा काफ़ी बैंड हो रहा है तो ऐसे लोगों की मित्रता अच्छी खासी होती है लोगों से। और फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति जिद्द होती है और ऐसे लोग मित्रों के मित्र होते हैं, यानी चुटकी बजा के इनकी मित्रता होती है लोगों के साथ। सेकेंड फैलेंज भी अच्छा खासा है तो तथ्यों के साथ, लॉजिक के साथ अपनी बात बताने में एक्सपर्ट होंगे। इनके पाम में देखें तो ये पाम कंप्लीट स्क्वेरिश है और यहाँ से थोड़ा सा चंद्र पर्वत दबा हुआ है तो थोड़ा सा बात करने का शौक ज़्यादा होगा। और ये जब स्क्वेरिश होता है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती होता है। ऐसे लोगों को रेगिस्तान में भी भेज दे तो वहाँ से भी मीठा पानी निकाल के लाएंगे, इतने मेहनती होते ये लोग और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाते हैं। उंगलियां मोटी है और यहाँ अंदरूनी मंगल भी अच्छा है तो शरीर की जो शक्ति होती है एक स्पोर्ट्स पर्सन की तरह होती है। फैलेंज पूरे सपाट है तो इस तरह के जब सपाट फैलेंज होते हैं जैसे प्रेस किए हुए कपड़े की तरह, तो ये ये लोग बिजनेस माइंडेड होते हैं, अच्छा खासा बिजनेस करने में काफ़ी एक्सपर्ट होते हैं। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना अच्छी खासी होती है। सूर्य की उंगली बड़ी है तो ये भी हिम्मती स्वभाव की ओर इशारा जाता है। जेब में पचास हज़ार हो और व्यक्ति पचास लाख की रिस्क ले सकता है, इस तरह के हिम्मती होते हैं ये लोग। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा होगी। और ये फर्स्ट उंगली भी जो छोटी उंगली है वो भी लगभग फर्स्ट फैलेंज के ऊपर तक पहुंच रही है। तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब चलते इनके बुध पर्वत। बुध पर्वत अपने आप में उभार है तो ये प्लस पॉइंट है। ऐसे लोग स्पष्ट वक्ता होते हैं।
सुंदर होते, मैं ये नहीं कहूँगा अति सुंदर होते, पर सुंदर होते। हाँ, बहुत सारी लाइनें हो तो व्यक्ति अति सुंदर होता है इस तरह के बुध पर्वत के साथ, पर सुंदरता अच्छी खासी होती है, वाणी इनकी अच्छी होती है। और कॉमर्स और आर्ट्स के स्टूडेंट भी हो तो भी टेक्नोलॉजी और साइंस का नॉलेज इनको बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है। और यहाँ पर एक लाइन और दूसरी लाइन, ये दो लाइनें चल रही है और साथ में एक उसको कट करने वाली रेखा भी है। अगर ये चाहे तो पामिस्ट्री, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के जो साइंस है, मिस्ट्री साइंस, उससे अगर अर्निंग करना चाहे तो भी ये कर सकते हैं, जब इस तरह से रेखाओं को काटने वाली कोई रेखा हो तो। और जब यहाँ पर बड़ी रेखा हो तो व्यक्ति को आँख मूंद के कह दीजिए कि आप बुढ़ापे तक संपन्न बन जाओगे। ये क्लियर कट संपन्नता की निशानी है। अब सूर्य पर्वत पर देखें तो दो सन लाइन है, एक ये, एक ये जब जाती है लाइन, कभी भी हृदय रेखा के आसपास से अगर गुरु पर्वत की ओर देखती है कोई भी लाइन, तो ऐसे लोग कहीं ना कहीं अच्छी जगह पर पहुँचते हैं, यानी कोई ना कोई ऊंचाइयाँ प्राप्त अपने जीवन में करते हैं। सन माउंट से जब शनि माउंट पर और गुरु माउंट की ओर तो जाए तो बहुत अच्छा। एक सन लाइन और दूसरी सन लाइन, ये लोग मल्टी टैलेंटेड होते हैं जीवन में, कोई ना कोई एक्स्ट्रा टैलेंट व्यक्ति के जीवन में होता है। और यहाँ पर एक स्क्वायर बनते हुए भी दिख रहा है। जब इस तरह का स्क्वायर बनता है तो व्यक्ति का जीवन में फैला हुआ कामकाज, मल्टी सिटी का कामकाज व्यक्ति के जीवन में कभी ना कभी आता है। यहाँ पर मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी क्लियर कट बनी हुई है, तो एक से अधिक प्रॉपर्टियाँ या जमीन खरीदेंगे अपने जीवन में। विद्या रेखा भी बनी हुई है, तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और ये रेखा भी व्यक्ति को सफलता दिलाने में बड़ा योगदान देती है। और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं, ये बचपन से सिलसिला चलता है और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे ये सिलसिला बढ़ते जाएगा। अब इनके जीवन में तीन तरह के कमाई के फेस दिख रहे हैं, एक यहाँ तक का फेस, एक यहाँ तक का फेस और एक यहाँ तक का फेस। तीन फेस इनके जीवन में आएँगे। उसमें से एक फेस यहाँ से रेखा निकलकर सूर्य पर्वत की ओर जा रही है। ये हंड्रेड परसेंट व्यक्ति का विदेश से धन प्राप्ति का योग दिखा रही है। कभी न कभी जीवन में विदेश से धन प्राप्ति के योग इनके बनेंगे, क्योंकि इनकी जीवन रेखा जो है वो भी चंद्र पर्वत पर जाती है। और ऐसे लोग या तो परिवार से, परिवार से तो नहीं कह सकते, अपने जन्मस्थल से दूर अच्छा विकास करते, या ऐसे लोग विदेश चले जाते।
और इनकी फेट लाइन जिस तरह से है, इससे क्लियर कट इंडिकेशन लग रहा है कि ये विदेश से धन प्राप्ति करेंगे या विदेश सेटल हो जाएँगे भविष्य में कभी ना कभी। एक लाइन, दो लाइन, तीन, चार मनी रिसीविंग एंटेना भी बने हुए। और जब इस तरह की कंडीशन होती है तो ऐसे लोगों का बुढ़ापा बहुत सुंदर जाता है। और छप्पन के बाद धार्मिक और सामाजिक क्षेत्र में भी ये पैसा खर्च करते हैं, क्योंकि इनके पास जमा हो चुका रहता है। अब इस पाम में ना मनी ट्रायंगल है, फिर भी ये संपन्नता पाएँगे। और उसके प्लस माइनस क्या होते मैं उस समय बताऊँगा। और यहाँ पर कहीं स्क्वायर होगा तो ये पुश्तैनी ज़मीन जायदाद की ओर भी इशारा जाता है। गुरु पर्वत काफ़ी अच्छा है। इस तरह का गुरु पर्वत व्यक्ति के जीवन में सांसारिक और पारिवारिक सुख बहुत अच्छा देता है। और यहाँ पर कंटिन्यू दो लाइन है, एक और दो। ये व्यक्ति को सेवाभावी बनाती है। पामिस्ट्री, एस्ट्रोलॉजी इस तरह के जो साइंस होते हैं उसमें इंटरेस्ट दिलाती है। प्लस मल्टीपल इनकम होती है व्यक्ति के जीवन में। ये सारे लाभ व्यक्ति को प्राप्त होते हैं और इस इतना अच्छा गुरु पर्वत हो तो व्यक्ति थोड़ा सा कम सुनने वाला होता है। कम सुनना मीन्स किसी की सुनता नहीं, ये एक माइनस पॉइंट होता है। हाँ, इनसे बड़े जुपिटर माउंट वाले अगर इनके पास आ जाते हैं तो उसकी सुनेंगे, पर इससे इनके सामने इनसे जुपिटर माउंट कम होगा तो ये सुनेंगे नहीं उसकी। पहली चीज़ ये हो गया माइनस पॉइंट। अब प्लस पॉइंट, ये खाने के शौकीन होते हैं और जो भी कार्य करेंगे उसका विस्तार बहुत अच्छा करते हैं, ये भी एक खासियत होती है। तो काफ़ी बेस्ट जुपिटर माउंट है। अब इनके अंदरूनी मंगल पर देखें तो अंदरूनी मंगल मुझे काफ़ी सशक्त लग रहा है क्योंकि इनकी उंगलियां काफ़ी मोटी है। तो इस तरह का मंगल व्यक्ति को कहीं ना कहीं शारीरिक रूप से उत्तम एनर्जी देता है। अब बाहरी मंगल भी उसी तरह का बढ़िया है, बड़ा है, तो व्यक्ति साहसी होता है। जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। और संकट के समय, और इनके हाथ में ऐसा कोई हैवी संकट नहीं है, पर संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। अब चंद्र पर्वत पर देखें तो चंद्र पर्वत थोड़ा सा यहाँ से दबा हुआ लग रहा है। इस तरह का दबा हुआ जब रहता है तो व्यक्ति बात करने का शौक ज़्यादा होता है। और यहाँ पर अगर ये क्रॉस होगा तो व्यक्ति को नेगेटिव फीलिंग आती है, हमेशा डर लगता है मैं जहाँ पर हूँ वहाँ से नीचे गिर गया तो, इस तरह की फीलिंग व्यक्ति को आती है। और यही कारण होगा कि ये पाम यहाँ तक पहुँचा है।
नहीं तो इनके हाथ में ऐसा कोई माइनस पॉइंट नहीं लग रहा कि ये palm Analysis के लिए आए। ये डर सताता है ऐसे लोगों को जीवन के प्रति। और ऐसे देखा जाए तो चंद्र पर्वत अच्छा है, साथ में जीवन रेखा भी यहाँ तक जा रही है, उसमें से अमुक शाखाएँ भी चंद्र पर्वत पर जा रही है। तो ये सारी विदेश सेटलमेंट की ओर इशारा जा रहा है। इनके जीवन में तीन बदलाव आएँगे, तीन स्टेज आएँगे, वो मैं एक एक करके बताऊंगा जब फेट लाइन पर आऊँगा। और चंद्र पर्वत अच्छा होता है तो व्यक्ति रिफाइंड सोच वाला होता है, अच्छा परचेसर होता है और नई नई चीज़ें करने का शौक होता है और व्यक्ति का विदेश से संबंध आता ही है। प्लस यहाँ पर देखें तो एक बहुत बड़ा फोक बन रहा है। जब इतना बड़ा फोक बनता है तो व्यक्ति के जीवन में यात्राएं भरपूर रहती है, बहुत यात्राएं करनी पड़ती है। अब ये मनी ट्रायंगल, जिनकी भी फेट लाइन जीवन रेखा से निकलती है तो व्यक्ति सेल्फ मेड होता है, खुद की मेहनत से बलबूते पर सब क्रिएट करता है। अभी फिलहाल इनके हाथ में एक भी मनी ट्रायंगल नहीं है। ऐसे लोगों को अगर कोई रेखा काट लेगी तो उस समय ज़्यादा आर्थिक नुकसान का सामना करते ये लोग। और इनके जो इन्वेस्टमेंट होते वो कहीं ना कहीं तरल टाइप के होते, तो इनको इन्वेस्टमेंट में बहुत ध्यान रखना पड़ेगा। पर हाथ जिस प्रकार का है वो हिसाब से ये ग्रोथ तो जीवन भर करते रहेंगे, जीवन भर पैसा कमाते रहेंगे। पर जब पैसे बचत का जो सब्जेक्ट आएगा तो लिक्विडिटी इनके पास कम रहेगी, इनके पास एसेट वाइज ये धनी बन सकते हैं। तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट में इनको खास ध्यान रखना पड़ेगा। अब इनके शुक्र पर्वत पर चले तो ये देखिए, एक बढ़िया सी लाइन, दो तीन चार पाँच, जब इतनी लाइनें हो शुक्र पर्वत पर तो ये भी धन दिलाती है, प्लस लग्जरियस लाइफ रहती है ऐसे लोगों की। और यहाँ पर बहुत सारे स्क्वायर बन रहे, ये सारी प्रॉपर्टियाँ शो करते हैं। ऐसे लोगों के जीवन में प्रॉपर्टियाँ अच्छी खासी आती है। पूरा शुक्र पर्वत पावरफुल है, पूरा शुक्र पर्वत पावरफुल है। ऐसे लोगों के जीवन में गर्मी इनको पसंद नहीं आती, अच्छे कपड़े पहनते, अच्छी तरह से रहने का शौक होता है और लग्जरियस लाइफ, पैसा भी खूब कमाते और पैसा खर्च भी खूब करते और साथ में गुरु का भी साथ मिला हुआ है, तो ये प्लस पॉइंट है।
दोनों मिलकर धन के मामले में और हर तरह के पारिवारिक सुख कहो, जितने सुख होते हैं जीवन में, वो सारे ये दो पर्वतों के कारण इनको अच्छे खासे मिलेंगे, क्योंकि इनके पर्वत सारे अच्छे हैं। इस तरह के पर्वत वाला व्यक्ति अगर गरीबी में भी पैदा हो तो भी अपने आप को एक सर्टन एज के बाद अच्छे स्तर पर लेकर जाता है। मैंने कई वीडियो में आप लोगों को कहा है, अगर किसी के हाथ में ये चार माउंट इतने ही अच्छे हैं तो भी व्यक्ति अगर स्लम में भी पैदा हुआ हो तो भी वो अच्छा खासा घर ले लेगा और अच्छी तरह से जीवन यापन करेगा। एक कार होगी, एक अच्छा सा परिवार होगा, सब कुछ होगा। ये चार माउंट, और जिसके ये सारे माउंट इनके तो अच्छे हैं, सारे। राहु तक अच्छा है, केतु तक अच्छा है, सारे माउंट अच्छे हैं, शनि भी अच्छा है। तो ऐसे लोग हंड्रेड परसेंट समृद्ध बनते ही है। मैं ये नहीं कहता हूँ अति समृद्ध बनते, पर अच्छी खासी समृद्धि आती, यानी उच्च मध्यम वर्ग कह सकते हैं इनको। अब इनकी हृदय रेखा कितनी सुंदर है, पूरी जुपिटर माउंट से चलकर यहाँ चल रही है। जब इस तरह की रेखा हो नॉन स्टॉप गुरु पर्वत से शुरू होती है, तो ये लोग जवानी के दिनों में प्यार का प्रदर्शन करना बहुत पसंद करते। पहली चीज, भावुक होते, भावनाओं में निर्णय लेने वाले होते, बहुत अच्छे स्वभाव के होते, सबके साथ मित्रतापूर्ण व्यवहार होता है। कोई इनका दुश्मन, दुश्मनी क्या होती इनको पता ही नहीं होता, इतने अच्छे स्वभाव के होते। चाहे साथ में काम करने वाला हो, परिवार का व्यक्ति हो, सबके साथ व्यवहार इनका अच्छा रहता है। और हृदय रेखा इतनी उत्तम है कि जीवन भर ये उत्तम जीवन जिएंगे। पर एक माइनस पॉइंट है, यहाँ से निकलने वाली ये रेखा, इसको क्लोजअप में देखना होगा, ये हृदय रेखा से निकलती होगी तो ये कंप्लीट गुस्से वाला स्वभाव देती है। ऐसे लोगों के जीवन में हमेशा गुस्सा भरा रहता है और ये गुस्सा इनको निकालना पड़ेगा। अगर लोगों के सामने निकालेंगे तो सामाजिक व्यवस्था डिस्टर्ब होती है और अंदर मन में रखेंगे तो इनको चर्म रोग होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। और 45-48 के आसपास एक दो साल बीमारी ग्रस्त हो जाती है ये लोग, और डॉक्टर के पास रिपोर्ट भी निकालने जाएंगे तो कोई बीमारी आएगी नहीं, पर फिर भी बीमार रहेंगे दो साल तक। ऐसा भी कई लोगों के हाथों में मैंने देखा है।
एक तो ये चीज़ हो गई। अब जीव माइंड लाइन, माइंड लाइन को देखे तो पहले जब ये फोटोग्राफ्स आया तो मुझे लगा यहाँ तक ये चिपक कर चल रही है लाइन, इस पीरियड तक। इस तरह से देखा था मैंने तो ये ऐसा लग रहा था ये चौंतीस पैंतीस तक चिपक के चल रही है। उस समय मैंने एनलार्ज करके नहीं देखा था। जब इनको एनलार्ज किया तो इस पीरियड तक ये चिपक कर चल रही है, यानी तीस साल तक ये जीवन में कुछ नहीं कर पाए होंगे। ये एक तरह का बंधन योग कह सकते हैं आप। माइंड लाइन और जीवन रेखा जब चिपक कर चलती है तो व्यक्ति अर्निंग नहीं कर पाता, ग्रोथ ही नहीं होता। हाँ, नॉर्मल जॉब कर लेगा, थोड़े कुछ पैसे कमा लेगा, या परिवार परिवार का कोई बिजनेस होगा वो कार्य कर लेगा, पर इंडिविजुअल कोई सफलता नहीं मिलती। पर ये जैसे ही लाइन अलग होती है, और ये लोग बड़े भी होते हैं तो आसपास के लोगों को पता भी नहीं चलता कि ये लोग बड़े हो गए। और जैसी ये लाइन खुलती है वैसे दो तीन सालों में आसपास के लोगों को उंगलियां दबाना चालू कर देते हैं, अरे ये तो लड़का हमने देखा भी नहीं और अभी तो गाड़ी घोड़ा लेकर घूम रहा है। यानी तुरंत विकास इनका होना चालू हो जाता है। एक खासियत ये होती है यहाँ पर। और उसके बाद माइंड लाइन को देखे तो यहाँ से कंप्लीट चलकर ये सीधी चलकर चंद्र पर्वत की ओर जा रही है। जब गुरु पर्वत से शुरू होती है तो व्यक्ति एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रहती है, महत्वाकांक्षा ज़्यादा रहती है और उस महत्वाकांक्षा पूरी भी करते हैं। और जब घूमकर चंद्र पर्वत की ओर जाती है तो व्यक्ति धीरे धीरे धार्मिक बनता है, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी। पहली चीज, चंद्र पर्वत की ओर गई तो इमेजिनेशन पावर बढ़ाती है ये माइंड लाइन। प्लस एक माइनस पॉइंट सबसे बड़ा ये होता है कि बाहर वालों के लिए बहुत उत्तम, घर में एक व्यक्ति को बहुत ज़्यादा बोल बोल करते हैं और एक सर्टन एज के बाद इनको महसूस होगा कोई ना कोई ईश्वरीय शक्ति इनके साथ चलती है। और ईश्वरीय जो स्पिरिचुअल जो ज्ञान होता है या जो झुकाव होता है वो यहाँ से भी दिखता है। गुरु पर्वत पर लाइनें होती है तो ये लाइनें भी व्यक्ति को स्पिरिचुअल बनाती है। पुराने के ज़माने के लोग रिटायर्ड होने के बाद मंदिरों में अच्छा खासा समय निकालते, उनके हाथों में आप देखना जो साठ साल के आसपास या पैंसठ साल के आसपास आपको मंदिरों में सेवा करते दिखेंगे। उनके लोगों के हाथों में एक आध तो गुरु वलय हो गई। एक ये और ये भी व्यक्ति को धार्मिक बनाती है। तो जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे ये धार्मिक बनते जाएँगे। अब इनकी जीवन रेखा पर देखें तो 30 के आसपास से ये ओपन हुई, 30 या 31 के आसपास, और उसी पीरियड में एक राहु रेखा ने काटा। तो इस पीरियड में कोई रुकावट आई होगी, एक 28 के आसपास कोई रुकावट इनके जीवन में आई होगी तीन साल के पहले, और एक छोटी सी रुकावट हो सकता है उसके दो साल पहले भी इनके जीवन में आई हो। और ये जो कोन बन रहा है इसके बारे में भी बाद में डिस्कस करेंगे जब क्लोजअप में आएंगे। और यहाँ पर एक अगर ये लाइन केवल जीवन रेखा को टच करती होगी तो उम्र 36 या 37 के आसपास केवल माइंड लाइन को टच करती होगी तो कोई ना कोई विजातीय पात्र इनके जीवन को दस्तक देगा, कोई जीवन में आएगा। और अगर ये काट कर आगे बढ़ती होगी तो उस समय आर्थिक नुकसान इनको झेलना पड़ेगा 36 या 37 के आसपास। उसके बाद एक राहु रेखा है 45 के पास और एक 54 के आसपास। ऐसी कोई नहीं है हैवी, पर फिर भी ये बिना मनी ट्रायंगल वाला हाथ है। छोटी भी राहु रेखा अच्छा खासा आर्थिक नुकसान ऐसे लोगों को देती है। और उसके बाद कोई राहु रेखा मुझे इनके पाम पर दिख नहीं रही है और ये जीवन रेखा पूरी चंद्र पर्वत पर जा रही है और ये फोक बन रहा है। तो यात्राएं भरपूर रहेगी इनके जीवन में। अब इनके क्लोजअप का सहारा लेते इनकी फेट लाइन और जीवन रेखा को समझने के लिए। ये देखिए, यहाँ पर ये 28 के आसपास कट लग रहा है और ये 31 के आसपास, और इसी पीरियड में इनकी माइंड लाइन और जीवन रेखा और माइंड लाइन अलग हो गई और यहाँ से इनके जीवन में विकास चला होगा। और मुझे यहाँ पर एक ट्रायंगल भी दिख रहा है। ये ट्रायंगल पढ़ने वाले को कोई ना कोई अच्छी डिग्रियाँ दिलाता है और अगर पढ़ाई नहीं करता तो भी उसका पीरियड किसी न किसी तरह से अच्छा जीवन गुजरता है। और ये रेखा यहाँ से चली और ये लगभग विहीन हो रही है, यानी माइंड लाइन पर ही स्टॉप होते दिख रही है। तो कोई ना कोई विजातीय पात्र इनके जीवन में दस्तक देगा। और यहाँ पर 45 के पहले एक ऑफशूट और एक ऑफशूट 46 के आसपास निकल रहा है और यहाँ पर एक छियालीस सैंतालीस के आसपास इनके जीवन रेखा से नीचे जाती रेखा भी दिख रही है। तो कोई ना कोई नियर एंड डियरर का डेथ भी इनके जीवन में उस पीरियड में होगा। अब इनकी फेट लाइन को समझे तो फेट लाइन पर यहाँ से निकली जीवन रेखा से और ये स्टॉप हो गई यहाँ पर।
ये लगभग थर्टी सेवन के आसपास ये स्टॉप हो रही है या पैंतीस छत्तीस के आसपास स्टॉप हो रही है। यहाँ से एक और लाइन निकलकर ये यहाँ जा रही है, या तो ये छत्तीस में ही विदेशागमन कर लेंगे, क्योंकि जब इस तरह से सूर्य पर्वत की ओर देखती है रेखा तो ये किसी न किसी तरह विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा जाता है। या तो इस पीरियड में ये शिफ्ट हो जाएंगे और उसके बाद एक कमाई का साधन इनका चेंज होगा उम्र छप्पन के आसपास, और ये तो कंप्लीट विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा जाता है। बहुत बार इस तरह की रेखा व्यक्ति को इस तरह का भी काम कराती है, जैसे मारुति का शोरूम, मारुति का सर्विस स्टेशन, नाम मारुति का, कार मारुति की, और उस पर सर्विस दी और उससे पैसा कमाया, यानी किसी और के प्रोडक्ट को सर्विस देना या किसी और का प्रोडक्ट बेचना, इस तरह का भी काम कराती है, या विदेश से धन प्राप्ति की ओर इशारा जाता है। छोटे छोटे बीच बीच में कोई ना कोई इनकम के सोर्स इनके जीवन में कंटिन्यू चलेंगे, यानी मल्टीपल इनकम हमेशा बनी रहेगी, हमेशा। और इस पर देखें तो एक कट उम्र थर्टी सेवन के आसपास आ रहा है। ये पीरियड में कोई ना कोई आर्थिक नुकसान थर्टी सेवन थर्टी एट में इनको जाएगा। ये रेखा यहाँ से अगर निकलकर बुध पर्वत की ओर जाती होगी तो यहाँ पर बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट होगा, और वो इन्वेस्टमेंट यानी ये उम्र होगी लगभग इनके जीवन की फोर्टी टू फोर्टी थ्री के आसपास। इस पीरियड में ये अच्छा सा इन्वेस्टमेंट करेंगे और वो इन्वेस्टमेंट सर्टन एज के बाद बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देता है। जब जीवन रेखा से कोई रेखा निकलकर बुध पर्वत की ओर जाती है, फेट लाइन से कोई रेखा निकलकर बुध पर्वत की ओर जाती है, तो व्यक्ति उस पीरियड में इन्वेस्टमेंट करता है और वो इन्वेस्टमेंट पंद्रह साल बीस सालों के बाद बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देता है। यहाँ पर देखें तो कोई ना कोई ये इन्वेस्टमेंट शो हो रहा है। ये उम्र होगी लगभग इनकी 51 के आसपास। और यहाँ पर भी अगर आगे से आ रही होगी रेखा तो आर्थिक नुकसान देगी, उम्र लगभग 54। और ये जिस तरह से राहु रेखा इनके हाथ में दिख रही है, ये 54 में आर्थिक नुकसान ही शो कर रही है। और उसके बाद ये यहाँ स्टॉप हो रही है साठ के आसपास, और छप्पन के आसपास से एक और लाइन निकल कर इस तरह से सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। और बहुत बार ये लाइन निकलती है, ये रेंटेड इनकम की ओर इशारा जाता है। और ये hundred percent result rented income होता है ऐसा नहीं, कई लोगों को रेंटेड इनकम और कई लोगों को ऐसे ही पड़ी रहती है।
और एक लाइन और तो मल्टीपल इनकम के सोर्स अच्छे बने रहेंगे, कंटिन्यू इनकम के सोर्स हमेशा जीवन में रहेंगे। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।